गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स इससे पहले हमने जीन ब्रून्स फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता के योगदान को देखा था और उन्हें संभववाद का प्रवर्तक या इनिशियली हैज़ स्टेटेड पॉसिबलिज्म जो आइडियोलॉजी है उसको उन्होंने जन्म दिया और उस पर बहुत ज़्यादा उन्होंने वर्क किया। संभववाद के जनक भी उनको कहते हैं फादर ऑफ़ पॉसिबलिज्म इसके बाद बच्चों, फ्रांसीसी भूगोलवेत्ताओं में कैम, कैमल वॉलेक्स का नाम है जो 1870 से 1945, 1870 से 1945 तक आए और उन्होंने ह्यूमन ज्योग्राफी के ऊपर जो काम किया, खासकर फिज़िकल एलिमेंट्स को देखते हुए, फिज़िकल ज्योग्राफी को ही एग्जिस्टेंस मानते हुए मानव भूगोल को उन्होंने डेवलप किया और उनका जो मेन जो स्टेटमेंट था ज्योग्राफी के बारे में वो था कि geography is in itself a philosophy of the world of mankind. भूगोल अपने आप में मनुष्य का एक दर्शन है जो पूरे समस्त विश्व का उसको दर्शन या ज्ञान दार्शनिक ज्ञान प्रदान करता है। ठीक है, तो ये उन्होंने इस तरह से कहा था। उसके बाद जिन्होंने जो ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया उसमें आए अल्बर्ट डिमांजिया, जिन्होंने अठारह सौ बहत्तर से दो साल बाद, वॉलेक्स के दो साल बाद 1872 से 1940 तक उन्होंने काम किया। पाँच साल पहले ही चले गए और ये वाइडल लीला ब्लाश के बहुत ज़्यादा अच्छे शिष्य थे। इन्होंने बहुत सारा कंट्रीब्यूशन किया और ख़ासकर बच्चों ये अंडरलाइन करने वाली बात है जी के पॉइंट ऑफ व्यू से कि इन्होंने मानव बस्तियों के या मानव की समस्याओं के ऊपर, मानव भूगोल की समस्याओं के ऊपर काम किया। देखिए, बस्तियों के ऊपर काम किया, मानव के ऊपर काम किया, तो मिलकर क्या हुआ, ये ह्यूमन ज्योग्राफी के जो कंट्रीब्यूशन था, प्रॉब्लम्स रिगार्डिंग ह्यूमन ज्योग्राफी, उसके ऊपर उन्होंने वर्क किया और बहुत ज़्यादा इन्होंने फ्रांस के रूरल स्ट्रक्चर, ग्रामीण क्षेत्र के ऊपर उन्होंने सबसे ज़्यादा काम किया। वहाँ के घरों के निर्माण से लेकर उनके इंटीरियर प्लानिंग से लेकर, मतलब कैसी योजनाबद्ध उन्होंने गाँव की संरचना की है, घरों का संरचना कैसा है, क्या योजनाबद्ध तरीके से बने हैं, हर एक चीज़, हर फैक्टर को उन्होंने डिफाइन किया, समझाया, स्पष्ट किया और इस प्रकार से इन्होंने विभिन्न प्रकार के रूरल डेवलपमेंट करते हुए अपने काम को आगे बढ़ाया। इस प्रकार से बच्चों क्या हुआ कि इन्होंने भी जब मानव समस्याएं इनकी आई तो उन्होंने भी भौतिक कारकों को बिल्कुल बहुत अच्छे से फाइंड आउट किया और मानव समूह और समाजों के भौतिक वातावरण के संबंधों का अध्ययन करते हुए इन्होंने पर्यावरण के परिवर्तन, मॉडिफिकेशन, मतलब अपनी स्टडी में इन्होंने क्या करा, मॉडिफिकेशन ऑफ एनवायरनमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस किया। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ से मॉडर्निज्म स्टार्ट हो गया, मतलब आधुनिकता स्टार्ट हो गई। तो इन्होंने इस प्रकार से संपूर्ण पर अध्ययन जो किया, इसके चार पक्ष रखे इन्होंने, फोर कंपोनेंट्स रखे। पहला उन्होंने कहा कि संसार के जो वृहद प्राकृतिक प्रदेश हैं, चाहे वो जलवायु हों, वनस्पति प्रदेश हों, चाहे जलवायु प्रदेश हों, वनस्पति प्रदेश हों, मृदा प्रदेश हों, वो सब में जीवन के प्रकारों का अध्ययन स्पष्ट होता है या किया जाना चाहिए या किया जाता जाता है, जाना चाहिए, किया जाना चाहिए वर्ड होना चाहिए। तो इस मतलब जितने भी जो नेचुरल वास्ट वर्ल्ड के नेचुरल रीजन्स हैं तो उन सब का स्टडी इसमें कंपलसरी है और these reasons are climatic reasons, vegetation reasons, soil reason, so on, and all they affect on the life of different types of human being. जीवन के विभिन्न प्रकारों पर अध्ययन या प्रभाव डाल करके अध्ययन किया जाना चाहिए। दूसरा, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रविधियों और विधियों का प्रकार। अब प्रविधियाँ हो गई बच्चों, इंपॉर्टेंट टेक्निक्स एंड टेक्निक्स के साथ में इन्होंने विभिन्न इंपॉर्टेंट मेथड्स को भी इन्होंने बल दिया। प्रकार और उसकी सहायता से मनुष्य के काम में हेल्प मिलना, जैसे आप भोजन इकट्ठा करना, कलेक्शन ऑफ फूड, आखेट, हंटिंग, मत्स्य उद्योग, फिशरी और कृषि उद्योग, एग्रीकल्चर वर्क, पशुपालन, एनिमल हस्बेंड्री और निर्माण कार्य, कंस्ट्रक्शन कार्यों के ऊपर इन्होंने करके करते हुए इंडस्ट्रीज़ और उद्योगों और व्यापार ट्रेड के ऊपर इन्होंने अपने पक्ष को रखा। तीसरी बात इन्होंने कहा, मानवीय अधिवासों का वितरण, घनत्व, सीमाएँ, distribution of human settlement, density of human settlement, boundaries of human settlement and immigration of human being should be described. तो इन्होंने ये चीज़ डिस्क्राइब की कि मानव कैसे कहाँ अपने अधिवासों का निर्माण वितरण करता, पहले निर्माण कैसे होता है, फिर उसका घनत्व क्या होता है, फिर उसका वितरण कैसे किया जाना चाहिए और कैसे उसको सीमा निर्धारित की जानी चाहिए इस पक्ष पर, क्योंकि मानवीय प्रवास का स्वरूप उस वक्त काफ़ी बढ़ गया था, क्योंकि ग्रोथ बहुत हो गई थी, इंडस्ट्रियल ग्रोथ बहुत हो गई थी, इसलिए तो इमिग्रेशन ऑफ या आपके जो होते हैं मूविंग पैटर्न ऑफ पीपल, इन्होंने इस वक्त इस आस्पेक्ट पे भी काम किया डिमांजिया ने। Then fourth उन्होंने अपना पक्ष रखा अधिवासों के प्रकार तथा उनके स्वरूपों का वितरण, टाइप्स ऑफ सेटलमेंट्स, किस तरह के सेटलमेंट्स हैं, सर्कुलर हैं, लीनियर हैं, हिल टॉप पे हैं या सेमी हैं या स्टार सेटलमेंट हैं, like so many patterns are there जो हम अगले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। और उसके स्वरूपों का विकास, कैसे कैसे ये डेवलपमेंट हुआ, how they have formed, how they develop, who develop this human settlements pattern and development of human settlement, उन्होंने इस एस्पेक्ट के ऊपर अपना बात कही। तो इस प्रकार से उन्होंने ही classify all the human settlement human geography problems और ही स्टडीड एंड स्टडीड, और यहाँ से इन्होंने डिटर्मिनिज्म, एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म को की विचारधारा को अस्वीकृत किया। उन्होंने कहा कि वातावरणीय जो एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म है वो एज सच कुछ है नहीं, उस चीज़ को इन्होंने वो करा, रिफ्यूज़ किया। और फिर इन्होंने आगे चल कर के मानवीय क्रिया क्रियाकलापों द्वारा मानव के जो एक्टिविटीज़ हैं उसकी परिवर्तनशीलता, उसमें जितने भी ट्रांसफॉर्म ट्रांसफॉर्म्ड मेल्यू जो उसका है, जोग्राफिकल ट्रांसफॉर्म्ड मेल्यू, उसके ऊपर उन्होंने बहुत ज़्यादा वर्क एम्फेसिस किया, वर्णन किया और भूगोल को भौतिक तथा प्रादेशिक प्रदेश क्षेत्रों के आधार पर मानना चाहिए, ये इन्होंने कहा। मतलब इन्होंने कहा ज्योग्राफी को फिजिकल फैक्टर्स तो ही, physical as well as regional reasons के बेसिस पे हमको we have to study on this aspect. ठीक है बच्चों, इस प्रकार से वाइडल डी ला ब्लाश का जो शिष्य था बहुत फेम, फेमस वो थे डिमाटोनी और इमैनुअल डिमाटोनी बोलते हैं उनको। ये इनका जन्म अठारह सौ तिहत्तर में हुआ और इन्होंने 1955 तक काम किया, जो कि ब्लाश के प्रिय शिष्य थे और प्लस दामाद भी थे उनके। और इन्होंने फ्रांस में विभिन्न भौगोलिक विचारधाराओं को डेवलप किया। इन्होंने भी सोरबोन यूनिवर्सिटी के अंदर, जो पेरिस की भौगोलिक संस्थापक है, इंस्टीट्यूशन ऑफ ज्योग्राफिकल सोसाइटी, इसके ऊपर इन्होंने पेरिस में स्थान संस्थान के अंदर काम किया, उसके संचालक रहे, डायरेक्टर रहे और प्रोफेसर रहे। और इन्होंने वार्षिक भौगोलिक ग्रंथ माता को प्रकाशित किया। अब बच्चों, जब तक ये रहे इन्होंने इसी पैटर्न को फॉलो किया, भौगोलिक रीजंस को। भौगोलिक रीजंस था फिजिकल जो एस्पेक्ट्स हैं, उन एस्पेक्ट्स पे उत्पन्न जो परिदृश्य हैं उन्हीं के ऊपर उन्होंने काम किया। And he lived for his work and inspired many others to follow in the same path. और इनकी मुलाकात जब विलियम मॉरिस डेविड से हुआ, विलियम मतलब कौन, जिन्होंने भूगोल का साधारण सिद्धांत या आपका जो है ना अपरदन और अपक्षय वाले सिद्धांत, उसको इन्होंने जो बनाया, फेमस डब्ल्यू एम डेविस, इसके उनके साथ उनकी बातचीत हुई और उन्होंने फ्रांसीसी भूगोलवेताओं को भौतिक फिजिकल ज्योग्राफी, भौतिक मतलब फिजिकल ज्योग्राफी के क्षेत्र में काम करने की बात कही। तो इनका कंट्रीब्यूशन इस तरह से था। मैक्स मैक्समिलियन सौर जो 1880 और उन्नीस सौ बासठ तक ये रहे, ये भी ब्लाश के शिष्य थे और 1940 में इन्होंने भी डिमांजिया के साथ मिलकर के, डिमांजिया के स्थान पर इनके सौर में पोस्टिंग भी अपॉइंटमेंट हुआ और इन्होंने भी मानव भूगोल के ऊपर कार्य किया, जिसमें इन्होंने फ्रांस के भौगोलिक क्षेत्र में एक नवीन प्रवृत्ति का विकास किया। नवीन प्रवृत्ति का विकास इन्होंने इस तरह से किया बच्चों, इन्होंने जो 1947 से 1952 तक अपनी जो ज्योग्राफी, ह्यूमन ज्योग्राफी के ऊपर जो काम किया था ना, इन्होंने उसको प्रकाशित किया, किंतु उसको चार वॉल्यूम्स में रखा, जिसमें इनका जो खास इम्पॉर्टेंट है बच्चों वो है मानव भूगोल के जैविक आधार, बायोलॉजिकल फाउंडेशंस ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी। ये बहुत, मतलब मैंने तुम्हें कहा ना, डिमांजिया से ये चीज़ मॉडर्नाइजेशन की तरफ इम्प्रूव्ड होनी शुरू हो गई। तो इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स को इन्होंने मानवीय पारिस्थितिकी संकल्पनाओं को, जो मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में मेरा जो पाँच सात सेवन सेवन करीबन जो लेक्चर्स हैं ह्यूमन ज्योग्राफी के, वो नहीं मिल रहे हैं। It's a very shameful thing. Who is doing, I I can't say that, but I know it who is doing, but और who is what why it is happening, तो इट डिपेंड्स. प्रकार से इन्होंने इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स के ऊपर काम किया और मानव भूगोल के भूगोल के उद्देश्य को इन्होंने एक प्राथमिक प्राथमिक कार्य, प्रथम कार्य मतलब प्राइमरी वर्क के रूप में इन्होंने करा, क्योंकि मानव एक जीवित प्राणी प्राणी है, सर्वाइ लिविंग बॉडी है, इसलिए इसके अस्तित्व की दशाओं पर भौतिक फिजिकल फैक्टर्स, एनवायरनमेंट जो एक्शन, इम्पैक्ट और रिएक्शन प्रतिक्रिया करता है, भौतिक वातावरण जो प्रतिक्रिया करता है या भौतिक वातावरण से जो उत्तेजना प्राप्त कर प्रतिक्रिया करता है मनुष्य, वो इन्होंने बहुत अच्छे से समझाया। और इन्होंने वही कृषि विज्ञान, कृषि कार्य, मानवशास्त्र, प्राणीशास्त्र, चिकित्सा शास्त्र को आधार बनाया। इम्पोर्टेंट हो गया। एग्रीकल्चर वर्क को मानवशास्त्र मतलब एंथ्रोपोलॉजी, जूलॉजी और मेडिकल ज्योग्राफी, इनको मेडिकल साइंस, इनको उन्होंने बहुत बारीकी से देखा और इस प्रकार से उन्होंने अपने चार वॉल्यूम लिखे और एडप्टेशन एक तरह से यहाँ से स्टार्ट हुआ। इसके बाद बच्चों और बहुत सारे जोग्राफर्स हुए लाइक राउल वेंचार्ड एंड अब इम्पोर्टेंट आता है बेटा पीटर हैगेट। ये बच्चों ये क्योंकि आपका ना जर्मन जर्मन भूगोलवेत्ताओं का योगदान ये भी एक शॉर्ट में आ सकता है, या समस्त भूगोलवेत्ताओं का योगदान, तो तब आपको सिर्फ उनका बर्थ और कहाँ उन्होंने वर्क किया, कौन सी किस तरह का वर्क किया, किस क्षेत्र में वर्क किया ह्यूमन ज्योग्राफी के, और उनका कंट्रीब्यूशन। तो शॉर्ट में भी आपको समराइज करके आना चाहिए और ऐसे टाइप में भी आना चाहिए। अब बच्चों मैं पीटर हैगेट की जो बात कह रही हूँ ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं कह रही हूँ, क्योंकि I don't know ऐसा इन्होंने काम किया है जो आज भी मतलब मैक्सिमम जो जे एन यू के प्रोफेसर्स हैं वो इसी वर्क के ऊपर बेस्ड अपना काम करते हैं, है ना। ये ब्रिस्टल विश्वविद्यालय में प्रोफेसर थे, he was Peter Hagget was the professor there, कहाँ, ब्रिस्टल में। और इनका जो स्पेशलाइजेशन था बेटा वो था विशेषीकरण मानव भूगोल। मतलब विशेषीकरण मतलब इन्होंने बहुत ज़्यादा स्पेसिफाई किया, बहुत ही विशेषताओं के साथ प्रकाश डाला, छोटे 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 उदाहरण देकर प्रकृति और मानव के साथ में। और इन्होंने पूरा का पूरा उसको फिर मैथिक मैथमेटिकल एम्फेसिस एम्फेसाइज किया, एनालाइज किया और गणितीय परिकल्पनाओं और आंकड़ों के द्वारा इन्होंने विशेषीकरण कर मानव भूगोल पर वर्क किया। ये इनका सबसे बड़ा ये है, जो कि आधुनिक काल का एक तरह से जितने भी क्वांटम थियरी और ये सारी आई हैं, क्वांटिटेटिव ज्योग्राफी और ये सारी ज्योग्राफी शायद यहीं से स्टार्ट हुई हैं बच्चों। और इसी चक्कर से बच्चों, जैसे अवस्थिति विश्लेषण मैं बार बार बोलती हूँ ना, मैंने आपको पहले पहले चैप्टर में मानव भूगोल का जब अर्थ बताया, विशेषताएं बताई, उसके बाद मैंने उसमें ये कहा कि लोग site site S I T E site, location L O C A T I O N location और allocation A L O C A T I O N allocation, ये तीन वर्ड जो है ना इन्होंने ज्योग्राफी के अंदर बहुत ज़्यादा एक तरह से परिवर्तन ला दिया, मानव की सोचने की क्षमता को बढ़ा दिया। जैसे मैं तुमको कहती हूँ ज्योग्राफी के विद्यार्थी को जब तक साइट, सिचुएशन, लोकेशन, एलोकेशन नहीं पता है तो फ़ायदा नहीं है। आप ये नहीं कभी कहोगे कि यहाँ से तू उल्टे हाथ चला जा, फिर वहाँ से जाके पूछ लेना वहाँ पे ये है, नहीं, पूरा पिन पॉइंट एकदम शार्प हमको पता होना चाहिए कि किसकी अक्षांश पे, नदी के किनारे पे है तो कौन सा बैंक ऑफ रिवर है, कौन सी साइट पे है या किस तरह का है। तो ये जो अवस्थिति विश्लेषण जो है, location analysis in human geography जो है वो 1955 में सबसे पहले पीटर हैगेट महोदय ने किया था। और सेकेंडली भूगोल एक आधुनिक संश्लेषण, ज्योग्राफी एज अ मॉडर्न सिंथेसिस, इन्होंने 1972 में ये अपनी पुस्तक लिखी। और रिचर्ड चॉर्ले या शॉले भी बोलते हैं उसको, रिचर्ड चॉले और पीटर हैगेट ने भूगोल के अंदर गणितीय सांख्यिकी पक्ष को सम्मिलित किया। और क्वांटिटेटिव जो मैं कह रही थी ना अभी आपको, मात्रात्मक भूगोल की क्रांति के रूप में इन्होंने ये बना दिया। फिर इनके जो आगे चल के प्रशंसक और शिष्य हुए उनमें ग्रेगरी जी ग्रेगरी, चैचलिन किंग और डन डन कैंप, जेसी डन कैंप और जेपी कोल, जिन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया। इस प्रकार से जी मैनले एवं जी मैनले व वनस्पति भूगोल और जी सी टांसले आदि का योगदान। जब हम एनवायरनमेंट इकोलॉजी को पढ़ते हैं या who has given this eco word, तो उसमें हम कहते हैं जी ए जी ट्रांसले, टांसले का काम जो कंट्रीब्यूशन है या उनका नाम सबसे पहले आता है बच्चों। तो जी मैनले और इन्होंने तो बॉटनी में किया, वनस्पति भूगोल पे, बॉटनी ज्योग्राफी जो मैंने आपको लिखा है पहले और लिख करके उसको मैंने आपको वीडियो बना के डाला है। तो ए जी टांसले आदि का योगदान इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इस प्रकार से बेटे आज ये फ्रांसीसी भूगोलवेत्ताओं की विचारधारा को मैंने बहुत जल्दी जल्दी समझने की कोशिश की। होपफुली आप सबको समझ में आया होगा। आज के लिए बस इतना ही, कल हम करेंगे अमेरिकन ज्योग्राफी। Thank.